जैहिन दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चानल SSB Crack Exams में आज की वीडियो में हम बात करेंगे OTA में ट्रेन हो रही फीमेल केडिट्स के डेली रूटीन के बारे में इंडिन आमी के Officers Training Academy में Short Service Commission के लिए Officers को तयार किया जाता है इस Academy में फीमेल Officers को भी ट्रेन किया जाता है OTA की Training टोटल 11 मंस की होती है 1962 में दो Officers Training Academies का Inauguration हुआ था जोकी चिन्नाई के अलावा पूने में भी स्तित थी January 1, 1998 में इसका नाम Officers Training Institute से बदलके Officers Training Academy रख दिया गया और फिर 1992 से Lady Cadets को भी इस Prestigious Academy में ट्रेनिंग मिलने लगी Academy की टोटल कपासिटी है 750 और OTA का मोटो है Serve with Honor Academy प्रोवाइड करती है अब प्रॉपर, Inclusive Military Training ताकि Cadets का Physical, Mental और Psychological Development हो पाए Cadets को टोटल 49 weeks की ट्रेनिंग मिलती है जो की दो सेमेस्टर्स में डिवाइड़ है Basic Training के अलाबा, Cadets वहां हो रहे various games, activities और co-curricular events में भी involved रहते हैं Academy में, Cadets को Officers और Leaders में convert किया जाता है Academy में faculty ensure करती है कि वो Cadets की communication, tough situation में survive करने की efficiency, weapon handling और military standards को improve कर पाए और end में वो एक successful leader की तरह इमर्ज हो जो की अपनी sub units को battle में lead करने के लिए efficient हो OTA की दो training battalions में से एक है रंजीत सिंग battalion जुसमें चार companies है जेसामी, कोहिमा, बसंतर और फिल लौरा और शिवाजी बटालियन में तीन companies के नाम है नौशेरा, मेक्तिला और जोजला इन सारी companies के नाम उन locations पे हैं जहां कभी historic battles लड़ी गई है दोस्तों अगर आप एक defense aspirant हैं और SSB interview के लिए prepare कर रहे हैं तो आप SSB crack की books को पढ़ना ना भूलें इन books में आपको सभी important topics और exercises मिलेंगे जो आपको SSB interview के लिए सही तरीके से prepare करेंगे इन books का link आपको वीडियो के description में मिल जाएगा Academy की passing out parade 49 weeks की training के completion को mark करती है जिसके पूरा होने पे एक भावे parade conduct होती है passing out parade end होती है by very famous tipping and oath ceremony OTA चिन नए technical और non-technical दोनों ही courses की training प्रोवाइड करता है OTA lady cadets को भी train करता है ये lady cadets अलग-अलग background से आती है किसे भी lady cadets को special treatment नहीं दिया जाता है OTA में एक lady cadets का दिन सुभा साड़े 5 बजे शुरू हो जाता है जब सुभा उठके उन्हें morning master parade attend करनी होती है जो की आगे 40 minute की drill training से follow होती है फिर breakfast सुभा 7 से 8 के बीच schedule होता है उसके बाद cadets को सुभा 8 से तुपहर एक तक regular affairs जैसे की training, academics और swing में involved रहना होता है उसके बाद cadets के पास समय होता है अपने daily work finish करने का या फिर कुछ chosen cadets को senior से रगडा मिल रहा होता है फिर उसके बाद evening games शाम 3 से 5 बजे तक conduct होते है शाम 5 से 7 साथ तक lady cadets senior के disposal पे होती है फिर रात 7 साथ से 9 के बीच dinner serve किया जाता है जहां सारे cadets साथ में खाना खाते है फिर रात में 9 से 11 बजे का time seniors द्वारा unofficial रगडा या फिर daily analysis के लिए रखा जाता है और फिर 11 बजे रात में lights off हो जाती हैं ताकि cadets एक अच्छी नींद ले सके throughout the training lady cadets का schedule लगभग यही रहता है और gradually सारे cadets इस schedule को life का inseparable part बना लेते हैं दोस्तो अगर आप कोई वीडियो पसंद आई हो तो इसे दूसरे aspirants के साथ शेर कीजिए साथ में subscribe कीजे हमारी चानल SSB crack exams को मिलते हैं अगली वीडियो में जैहिन अगर आप एक defense aspirant है और SSB interview, NDA, CDS, FCAT जैसे exams के लिए प्रिपेर कर रहे हैं तो आप SSB crack exams के course को चेक करना ना भूलें आप हमारी learning application को Google Play Store से भी download कर सकते हैं कर दो आप